गुड मॉर्निंग फ्रेंड्स तो आज का हमारा टॉपिक है chloramphenicol medicinal chemistry. Medicinal chemistry का जो आज का टॉपिक है वो है chloramphenicol. पहले हम लोग इसका structure देखेंगे कि कैसे ड्राइव किया, उसके बाद इसका SAR चेक करेंगे। तो चलें स्टार्ट करते हैं। अगर हम introduction देखते हैं chloramphenicol का, तो वो हमें सबसे पहले कहाँ से आइसोलेट हुआ था? वो आइसोलेट हुआ था स्ट्रेप्टोमाइसिन से, सही है। स्ट्रेप्टोमाइसिन वेनिल्यूला है ना, वहाँ से मिला था हमें क्या, chloramphenicol in 1947। But now totally synthetic, मतलब अब क्या है, सिंथेटिक अवेलेबल है, पर पहले हमें नेचुरली कहाँ से मिला था, स्ट्रेप्टोमाइसिन वेरू वेनिजुली, सही है। अब it is also जो chloramphenicol है ना, उसको हम लोग क्लोरोमाइट्स भी बोलते हैं। क्लोरोमाइट्स इसको क्यों बोलते हैं, एक तो इसके पास क्लोरीन होता है, दूसरा इसको आइसोलेट मतलब इसको पाया जाता है कहाँ से, एक्टिनोमाइट्स से, तो इसीलिए इसका जो दूसरा नाम है ना वो क्लोरोमाइट्स भी है। तो ये इंपॉर्टेंट है, ये आपको याद रखना है, इसका दूसरा नाम क्लोरोमाइट्स है। और अगर हम लोग इसके स्पेक्ट्रम की बात करें ना, वो सिमिलर होता है टू the tetracycline, but सिर्फ ये एक्सेप्शन होती है कि इसकी जो एक्टिविटी है ना, लिटिल लेज एक्टिविटी होती है अगेंस्ट the gram positive, मतलब पॉजिटिव जो ग्राम पॉजिटिव बैक्टीरियाज है ना, उनके लिए जो टेट्रासाइक्लिन की एक्टिविटी है ना, उससे कम एक्टिव एक्टिव होता है chloramphenicol. अब इसका structure है ना कंपोज्ड ऑफ डिफरेंट ग्रुप्स, बहुत डिफरेंट ग्रुप्स होते हैं जिनसे इनका structure बनता है क्लोरमफेनिकोल्स का। तो चलें देखते हैं। अगर आप chloramphenicol का structure देखें तो chloramphenicol के structure में तीन तरह के ग्रुप्स लगे। अगर हम लोग ये देखते हैं ना, तो ये फिनोल, पैरानाइट्रोफिनोल, सही है, मैं आपको दिखाती हूँ कि कैसे ये पैरानाइट्रोफिनोल है। उसके बाद अगर हम लोग इसके दूसरे ग्रुप की बात करते हैं ना, वो है वन थ्री प्रोपेन डायोल, सही है, ये इसका वन थ्री प्रोपेन डायोल है। और अगर हम इसकी बात करते हैं, इस थर्ड वन की, तो थर्ड वन जो structure है ना, उसका नाम है डाइक्लोरो एसिटामाइड। यहाँ पे दो क्लोरो लगे हुए हैं ना, और ये एसिड है तो एसिडामाइड। तो ये आगे देख के हम आपको, मतलब समझाती हूँ मैं आपको कि कैसे ये बना है तीन डिफरेंट स्ट्रक्चर्स का। तो अगर हम लोग बात करते हैं ना फर्स्ट structure की इसके, तो वो है पैरा नाइट्रोफिनोल। हमें पता है जब भी बेंजीन रिंग हो और उसमें ओ एच आ जाए तो उसको हम लोग फिनोल कहते हैं, सही है। अब फिनोल है, उसके पैरा पोजीशन पे नाइट्रो आ गया है, सही है। अगर हम लोग ये देखें ना फिनोल, तो इसका ऑर्थो मेटा और ये पैरा, पैरा पोजीशन पे नाइट्रो आ गया, तो ये हो गया पैरा नाइट्रोफिनोल। आगे चलते हैं, आगे जो सेकंड इसका ग्रुप था ना, वो था वन थ्री प्रोपेन डायोल। अब ये कैसे वन थ्री, अगर कार्बन देखें तो वन टू थ्री, तीन कार्बन है, carbon number one, carbon number two, carbon number three, तो वन और थ्री पे क्या लगा है, ओ एच, तो इसीलिए इसको बोल रहे हैं वन थ्री प्रोपेन डायोल।
और अगर हम लोग इसके थर्ड structure की बात करते हैं जो कि है डाइक्लोरो एसिटामाइड, अगर हम लोग इसकी बात करते हैं ना तो इसमें क्या है, एक तो कार्बन यहाँ है, दूसरा कार्बन यहाँ है, सही है। यहाँ पे दो क्लोरीन है तो इस, इसीलिए हम लोग इसको बोल रहे हैं डाइक्लोरो एसिडामाइड। क्यों कह रहे हैं एसिडामाइड? हमें पता है सी सी डबल ओ एच, अगर हम लोग ऐसे देखते हैं ना सी सी डबल ओ एच, तो इसको हम लोग एसिड कहते हैं, एसिडिक एसिड जैसे हो गया। तो ऐसे ही एसिड है उसमें अमाइनो लगा है तो ये क्या हो गया, एसिटामाइड। ये आपको समझ आ रहा होगा, तो इसको एसिडामाइड इसीलिए कह रहे हैं, डाइक्लोरो एसिडामाइड। और इस इन सबसे मिलके जो बना है ना वो chloramphenicol. ये रहा फिनोल, पैरानाइट्रोफिनोल, ये रहा वन थ्री, मतलब इसके वन पे और थ्री पे क्या लगा हुआ है, ओ एच। और अगर हम लोग यही बात करते हैं तो यहाँ पे जो लगा हुआ है ना वो क्या है, डाइक्लोरो एसिटामाइड। I hope आपको समझ आ गया होगा इसका structure कैसे बना है। अगर हम लोग अब SAR की बात करते हैं, SAR of para, paranitrophenol, अगर पैरानाइट्रोफिनोल की बात करते हैं ना तो पैरानाइट्रोफिनोल में इफ नाइट्रो, नाइट्रोजन ग्रुप, जो नाइट्रो ग्रुप लगा है ना इसमें, जो नाइट्रो ग्रुप ऐसे structure है इसका नाइट्रो यहाँ पे लगा है, अगर ये नाइट्रो ग्रुप है ना उसको हम लोग सब्सटीट्यूट करें, सही है, किसी भी अदर ग्रुप से, तो उसकी जो एफिशिएंसी है या एक्टिविटी है ना वो डिक्रीज होगी। और अगर नाइट ना मतलब हम लोग अगर नाइट्रो ग्रुप की बात करें ना इसकी, तो ये इंपॉर्टेंट होता है फॉर द एक्टिविटी, इसीलिए इसको हम लोग को रिप्लेस नहीं करना with any other group. If position, इसकी जो पोजीशन है ना ग्रुप की, अगर वो चेंज होगी ना तब भी एक्टिविटी क्या होगी, रिड्यूस होगी। अगर हम लोग देखें ना कि नाइट्रो की जो पोजीशन है ना वो कहाँ पे, पेरा पोजीशन पे, तो पेरा से इसकी पोजीशन भी इधर उधर नहीं करनी, एक्टिविटी डिक्रीज हो जाएगी। और अगर हम लोग बेंजीन रिंग की बात करते हैं, मतलब ये जो बेंजीन रिंग है ना जिसे फिनोल बना है, ये बेंजीन रिंग, अगर हम इस रिंग की बात करते हैं, इस बेंजीन रिंग को अगर हम लोग सब्सटीट्यूट करते हैं विद the acyl group, तो इसकी जो पोटेंसी है ना वो डिक्रीज हो जाएगी। और complete compound substitute with an other aryl group, अगर इस पूरे मतलब जो कंपाउंड है ना ये क्या है, पैरानाइट्रोफिनोल, अगर इसको हम लोग रिप्लेस कर देते हैं विद द अराइल ग्रुप, तो उसकी जो एक्टिविटी होगी ना वो रिमेन सेम रहेगी। मतलब ये जो कंप्लीट कंपाउंड है, मतलब पैरा अमाइनो फिनाइल, अगर हम लोग इसको सब्सटीट्यूट करते हैं विद द अराइल ग्रुप, मतलब जो फिर का वो आ, क्या है chloramphenicol है ना, अगर उसके structure से हम लोग नाइट पैरा नाइट्रोफिनाइल हटा के अराइल लगा देते हैं तो एक्टिविटी सेम रहेगी जैसे इसकी थी। और अब हम लोग बात करते हैं द साइड चेन, जो सेकंड मतलब जो साइड चेन है ना उसकी उसकी बात करते हैं, S A R of the dichloroacetamide.
डाइक्लोरोएसिटामाइड का अगर हम लोग देखें ना तो उसमें है दो क्लोरीन अटैच्ड है। एंड अदर है, अगर क्लोरीन की जगह पे हम कोई दूसरा हेलाइड कंपाउंड जैसे फ्लोरीन हो गया, आयोडीन हो गया, ब्रोमाइड हो गया, अगर इनमें से लगाएंगे ना कोई तो पोटेंसी डिक्रीज हो जाएगी। और अगर हम लोग मतलब जैसे यहाँ पे डाई है ना, डाई क्लोरो, तो अगर यहाँ पे ट्राई हेलाइड आ जाएगा ना, मतलब तीन क्लोरो आ गए या तीन फ्लोरो आ गए, तो इससे क्या होगा, अगर अटैच्ड होंगे ना एसिटामाइड से तो एक्टिविटी इंक्रीज होगी। स्पेशली फ्लोरीन की बात करें तो यहाँ पे फ्लोरीन है, अगर फ्लोरीन की बात करें ना तो अगर ये तीन हेलाइड्स लगे होंगे ना तो एक्टिविटी और भी ज़्यादा इंक्रीज होगी, specially in the case of fluorine. और अगर हम लोग इसके थर्ड ग्रुप की बात करते हैं जो कि S A R of the one three propane diol, अगर हम लोग alcohol, if alcohol at the carbon number one is modified its activity decrease. मतलब जो अल्कोहल लगा है ना, मतलब कार्बन नंबर वन, टू और थ्री दोनों पे क्या लगा हुआ है, ओ एच, वन पे और थ्री पे। अगर वन वाला जो ओ एच है ना वहाँ पे हम लोग मॉडिफिकेशन कर देते हैं तो एक्टिविटी डिक्रीज होगी, क्योंकि alcohol is essential for the activity. मतलब जो अल्कोहल है वो एक्टिविटी के लिए असेंशियल है। अगर अल्कोहल को रिमूव किया तो एक्टिविटी भी या तो डिमिनिश हो सकती है या लॉस भी हो सकती है। तो ये था आज का लेक्चर chloramphenicol. आप I hope आपको अच्छा लगा होगा।